नमस्कार साथियों, आप सभी का स्वागत है लाइव क्लास में और आप सभी जुड़ चुके हैं नए क्वेश्चनों के साथ। 2 मार्च का मध्य प्रदेश गवर्नमेंट के द्वारा हिंदी का पेपर पहला आपका लिया जाने वाला है। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर मैंने आप लोगों को चार क्वेश्चन दिए थे, उन क्वेश्चनों से हम शुरुआत करेंगे। बहुत सारे बच्चों ने जवाब दिए हैं, बहुत सारों ने दिए हैं। तो स्टूडेंट्स, यहाँ पर जो आपका क्वेश्चन था कि कवि किसका भार लिए फिरता है और धूत कहो अवधूत कहो किसकी पंक्तियाँ हैं, बाजार कब जाना चाहिए, ये क्वेश्चन थे जिनके जवाब आपको कमेंट बॉक्स में देना था और जो स्टूडेंट ने जवाब दिए हैं उनके नाम मुझे बताने थे। लेकिन विद्यार्थियों क्या करें यार, इतने स्टूडेंट हैं जिन्होंने जवाब दिया है बहुत सारे। आप हमारी होने वाली लाइव क्लास चार बजे की जो थी उसमें आप कमेंट देख सकते हैं, बहुत सारे विद्यार्थियों ने जवाब दिए हैं। तो स्टूडेंट्स, अब हम आप लोगों के लिए एक काम कर रहे हैं। यहाँ पर हमारी जो कल चार बजे लाइव क्लास स्टार्ट होगी उसमें आपको फर्स्ट, फर्स्ट थ्री स्टूडेंट्स के नाम बताए जाएंगे, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट हैं, अब नाम किस किस का बताया जाए, वीडियो ज़्यादा लंबा हो जाता है, इस कारण से थ्री स्टूडेंट्स के नाम कल की क्लास में बताए जाएंगे, जो आज के इस वीडियो को लास्ट तक देखेगा और लास्ट में हमारे द्वारा आपसे फोर क्वेश्चन किए जाएंगे, उनके जवाब आपको देने रहेंगे। तो स्टूडेंट्स चलिए बिना देर के स्टार्ट करते हैं। चैनल पर पहली बार आए हो तो सब्सक्राइब करके घंटी बटन कॉल पर कर लीजिएगा और चैनल को सब्सक्राइब करिए ताकि आपको आगे भी इसी प्रकार वीडियो मिल सके। ज़्यादा से ज़्यादा दोस्तों को शेयर कर दीजिए और वीडियो पसंद आए तो लाइक करिएगा। चलिए स्टार्ट करते हैं पहले क्वेश्चन से। चलिए कल के क्वेश्चन के आंसर आप देख लीजिए अपने। कवि किसका भार लिए फिरता है? कवि किसका भार लिए फिरता है? चलिए जो लाइव क्लास में जुड़ चुके हैं आंसर दीजिए मुझे। कवि किसका भार लिए फिरता है? कवि किसका भार लिए फिरता है? तो यहाँ पर करेक्ट आंसर हो जाएगा जग जीवन का। जग जीवन का भार लिए फिरता है। नेक्स्ट क्वेश्चन होगा, धूत कहो अवधूत कहो किसकी पंक्तियां हैं? धूत कहो अवधूत कहो किसकी पंक्तियां हैं? तो ये जो पंक्तियां हैं वो हो जाएगी तुलसीदास की। अगला क्वेश्चन, बाजार कब जाना चाहिए? तो बाजार कब जाना चाहिए आंसर देना है। तो इसमें करेक्ट आंसर हो जाएगा जब मन खाली ना हो। जब मन खाली ना हो तब बाजार जाना चाहिए। अगला क्वेश्चन, ये भी क्वेश्चन बहुत सारे बच्चों ने जवाब दिए थे, बिल्कुल सही जवाब दिए थे। लुट्टन पहलवान ने हराया था। लुट्टन पहलवान ने किसको हराया था? तो लुट्टन पहलवान ने हराया था चांद सिंह को। चांद सिंह को लुट्टन पहलवान ने हराया था। नेक्स्ट क्वेश्चन था, जूझ पाठ के लेखक हैं। जूझ पाठ के जो लेखक हैं वो कौन है ये आपको बताना है। तो इसका जो आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा आनंद यादव जूझ पाठ के लेखक है। अगला क्वेश्चन, टीवी पर प्रसारित खबरों में सबसे महत्वपूर्ण है। तो टीवी पर प्रसारित खबरों में जो सबसे महत्वपूर्ण है वो है विजुअल, नेट, बाइट, उपर्युक्त सभी राइट आंसर आपका हो जाएगा। मतलब ये सभी बहुत ही महत्वपूर्ण है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रश्न नंबर दूसरा, जिसमें आपको रिक्त स्थान की पूर्ति करना है, शब्द यहीं से चुनकर आपको लिखना है। बच्चे में होंगे, बच्चे किसमें होंगे? तो बच्चे होंगे प्रत्याशा में, प्रत्याशा में होंगे। भक्तिन का वास्तविक नाम था, बताइए मुझे भक्तिन का वास्तविक नाम क्या था? तो यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा लक्ष्मण था। भक्तिन का वास्तविक नाम लक्ष्मण था। अगला क्वेश्चन, सौंदलगेकर मास्टर पढ़ाने आते थे, तो सौंदलगेकर मास्टर पढ़ाने आते थे मराठी, मराठी पढ़ाने आते थे। नाटक में पात्रों की संख्या होनी चाहिए, तो नाटक में पात्रों की संख्या होना चाहिए अधिक, अधिक करेक्ट आंसर आपका हो जाएगा। वीर रस का स्थायी भाव है, तो वीर रस का जो स्थायी भाव है वो हो जाएगा उत्साह। ठीक है, क्या हो जाएगा? उत्साह हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जिन छंदों में मात्राओं की गणना की जाती है वो मात्रिक छंद कहलाते हैं। और नभ का अर्थ है, नभ का अर्थ होता है आकाश, आकाश करेक्ट आंसर आपका होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखेंगे, प्रश्न नंबर थर्ड है, जिसमें आपको सही जोड़ी बनाना है। बात की चूड़ी मर जाना मतलब बात का प्रभावहीन होना। अवधूत कहा गया है शिरीष के फूल को। Silver wedding, silver wedding Yashodhar Babu. कहानी का केंद्र बिंदु क्या होता है? कथानक। और चौपाई छंद में मात्राएं होती है सोलह सोलह। और तत्सम शब्द संस्कृत के मूल शब्द जो होते हैं वो तत्सम कहलाते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ हम बढ़ते हैं। अगला क्वेश्चन है, देखिएगा पहला प्रश्न और स्क्रीन पर आ चुका है, हिंदी पद्य साहित्य को बांटा गया है। बताइएगा हिंदी पद्य साहित्य को कितने भागों में बांटा गया है? तो यहाँ पर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा हिंदी पद्य साहित्य को चार कालों में बांटा गया है, जिसकी ट्रिक मैंने आपको बता रखी है, आदि भक्ति रीति आधुनिक। आदि भक्ति, ये ट्रिक है, आदि भक्ति रीति आधुनिक। आदि से आदिकाल, भक्ति से भक्तिकाल, रीति से रीतिकाल और आधुन-, आधु-, आधुनिक से आधुनिक काल, ये ट्रिक थी।
तो यहाँ पर चार कालों में बांटा गया है। वीर गाथा काल की प्रसिद्ध रचना है, वीर गाथा काल की प्रसिद्ध रचना बताना है। तो वीर गाथा काल की जो प्रसिद्ध रचना हो जाएगी वो हो जाए, हो जाएगी पृथ्वीराज रासो। और रामचरितमानस भक्ति काल की है, ये भी भक्ति काल की है। अगला क्वेश्चन, आदिकाल के कवि हैं। आदिकाल के जो कवि हैं वो माने जाते हैं चंद्रबर दाई। आदिकाल के कवि हैं, इन्होंने पृथ्वीराज रासो लिखा है महाकाव्य। नेक्स्ट क्वेश्चन, भक्ति काल के लोकनायक कवि हैं। बताइएगा भक्ति काल के लोकनायक कवि है। तो भक्ति काल के जो लोकनायक कवि कहलाते हैं वो कहलाते हैं तुलसीदास जी। तुलसीदास जी को भक्ति काल का लोकनायक कवि माना जाता है। हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग कहलाता है, तो हिंदी साहित्य का स्वर्ण युग कहलाता है वो कहलाता है भक्ति काल। भक्ति काल को हिंदी का स्वर्ण युग माना जाता है। ठीक है, जवाब दीजिए सभी स्टूडेंट्स, ऑल स्टूडेंट। और विराट के प्रति जिज्ञासा की भावना मिलती है, तो विराट के प्रति जिज्ञासा की भावना छायावाद में मिलती है। अगला क्वेश्चन, रीतिकाल की प्रतिनिधि रचना है। तो रीतिकाल की जो प्रतिनिधि रचना है, जवाब दीजिए मुझे। यहाँ पर क्वेश्चन है आपकी स्क्रीन पर, इन सभी क्वेश्चनों के जल्दी से जवाब दीजिए। दिनकर आपका करेक्ट आंसर हो जाएगा। अगला क्वेश्चन जो है वो स्क्रीन पर देख लीजिए और स्टूडेंट्स इन क्वेश्चनों के जवाब आप लोगों को देना है। जो स्टूडेंट्स, थ्री स्टूडेंट्स सबसे पहले जवाब देंगे उनके नेम, नाम भी लिख दीजिएगा आप कमेंट बॉक्स में कि मेरा नाम ये है। और पहले क्वेश्चन नंबर आठ का उत्तर आपने बता ही दिया है। आगे देखिए थोड़ा सा, रीति और रीतिकाल की प्रतिनिधि रचना हमारा ये क्वेश्चन था सातवां, बिहारी सतसई। ठीक है, बिहारी सतसई आपका राइट आंसर होगा इसमें। जिसके बाद अब हम क्वेश्चन की बात कर रहे हैं आठ, नौ, दस और एक क्वेश्चन और हमारा दस के बाद ये ग्यारहवा क्वेश्चन। ठीक है, ये चार क्वेश्चन है, देख लीजिए अच्छे से, आठवां, नौवां, दसवां, ग्यारहवां। देखिए कमेंट करते समय आप कमेंट बॉक्स में बताएंगे मुझे कि मेरा नाम ये है और क्वेश्चन नंबर आठ का उत्तर ये है, नौ का उत्तर ये है, दस का ये है और ग्यारह का ये है। ऐसे करके आप आंसर लिख दीजिएगा और अपना नाम भी लिख दीजिएगा।
हमारे जो फर्स्ट थ्री स्टूडेंट्स रहेंगे उनके, उनके नाम हम कल की होने वाली चार बजे की लाइव क्लास में अनाउंसमेंट करेंगे। ठीक है, सबसे पहले उनका नाम लिया जाएगा। तो ऑल स्टूडेंट्स ज़्यादा से ज़्यादा पहले नंबर पर आने की कोशिश कीजिएगा ताकि आप लोगों का नाम लिया जाए, क्योंकि बहुत सारे स्टूडेंट्स बोलते रहते हैं कि हमारा नाम लीजिए तो आपका नाम लिया जाएगा। तो आप सभी स्टूडेंट्स ज़्यादा से ज़्यादा अपने दोस्तों को शेयर करिए और चैनल को सब्सक्राइब करिए, घंटी के बटन कॉल पर करिए ताकि आपको वीडियो मिल सके। वीडियो पसंद आया हो तो लाइक ज़रूर करिएगा। इसी प्रकार आगे भी मैं आप लोगों के लिए एक से बढ़ के एक वीडियो लेकर आने वाला हूँ। धन्यवाद स्टूडेंट्स, आप सभी का। मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.